उत्तर प्रदेश में संभल में जिस तरीके से survey हुआ और उसके बाद जो हिंसा हुई उसको लेकर कई सवाल भी खड़े हैं। आखिर किस तरीके से ये survey हुआ, किस तरीके से पूरी हिंसा हुई और इसके पीछे कौन हो सकता है, कई सवाल हैं। हमारे साथ उत्तर प्रदेश सरकार के मंत्री नितिन अग्रवाल मौजूद हैं। <clears throat> सर, ये जो हिंसा हुई, जो संभल में कोर्ट कमिश्नर का ऑर्डर हुआ जिस तरीके से survey कराने का, क्या फंक्शनल आपको लगता है कि किस वजह से ये सारी चीज़ें हुई या किस स्टेज तक ये पहुंच गई?
नहीं, देखिए, सवाल ये है कि हिंसा कौन करा रहा है वहाँ पे। जब माननीय न्यायपालिका ने कोई आदेश दिया है, एक survey का आदेश हुआ और न्यायपालिका ने उसमें अपना वर्जन दिया और न्याय माननीय न्यायपालिका के आदेश के बाद प्रशासन उस पर काम कर रहा है, तो आखिर इसमें आपत्ति किसको है? माहौल क्यों ख़राब किया जा रहा है? और ये देखने को हमेशा मिला है कि जब जब माहौल ख़राब हुआ है तब तक samajwadi party के लोग उसमें शामिल थे, शामिल, शामिल दिखाई दिए हैं। कार्रवाइयाँ हुई हैं तो पता लगा है कि इसमें samajwadi party का हाथ है। तो आखिर मैं पूछना चाहता हूँ कि samajwadi party जिसका हमेशा मैं, मैं तो मानता हूँ उनके जीन्स में कि कैसे प्रदेश का माहौल ख़राब किया जाए, कैसे गुंडागर्दी की जाए, कैसे अराजकता फैलाई जाए, ये उनके जीन्स में है मुझे लगता है। और जहाँ जहाँ ऐसी घटनाएं होती हैं वहाँ वहाँ उनके कार्यकर्ता शामिल होते हैं, दिखा-, दिखाई देते हैं, उनके नेता दिखाई देते हैं। तो अगर आप किस पे विश्वास करनी, आप, आप तो किसी चीज़ पे विश्वास नहीं करना चाहते हैं। अब आपने न्यायपालिका पे भी सवाल उठा दिया है, तो मेरा, मेरा ये कहना है कि देखिए, हम अपने देश में हमारा एक संविधान है, हम संविधान के आधार पर हमारा देश चल रहा है। उत्तर प्रदेश में हमारी सरकार है, हमारी सरकार ज़ीरो टॉलरेंस की नीति पे काम कर रही है। और अगर samajwadi party के लोग ऐसे माहौल ख़राब करेंगे, गुंडागर्दी करेंगे, तो सरकार सख्ती करेगी और उनको उन्हीं की भाषा में जवाब देगी।
आपको लगता है कि इसके पीछे पूरा जो violence हुआ कहीं ना कहीं samajwadi party के लोगों ने ही प्रोवोक किया, क्योंकि जो survey की प्रक्रिया है वो ठीक है और कहीं ना कहीं जो प्रक्रिया चल रही है वो एक प्रोसीजर है?
नहीं, देखिए, बिल्कुल आप, आपने देखा एफआईआर हुई है जब प्रशासन ने करी है, उसमें samajwadi party के लोग शामिल हैं, वहाँ के जो एमपी हैं उनके खिलाफ भी एफआईआर हुई है, उनके और भी लोगों के खिलाफ एफआईआर हुई है। तो सीधे तौर पे स्पष्ट है कि ये प्रायोजित था, वहाँ पे दंगा कराने का प्रयास किया जा रहा था, माहौल ख़राब करने का प्रयास किया जा रहा था। कुछ लोग उसमें जो जितने भी लोग शामिल थे वो सब samajwadi party से प्रायोजित लोग थे और सरकार ने उस पर अपनी कार्रवाई, सख्ती से कार्रवाई करी और सख्ती से निपटने का काम किया।
क्या वजह लगता है क्यों आखिर ये samajwadi party के लोग इस तरीके से दंगा फैलाने की कोशिश कर रहे हैं?
देखिए, मुझे लगता है कि samajwadi party को, मुझे लगता है कि हिंदुस्तान के संविधान पर विश्वास नहीं रह गया है। हमारे संविधान ने में के चार पिलर हैं, न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका और पत्रकारिता। मुझे लगता है कि samajwadi party को ने अब न्यायपालिका के क्योंकि ये सवाल उठा दिया है, उन, उनके फैसले पे भी सवाल उठा दिया है, कार्यपालिका पे वो वैसे ही सवाल उठाते आए आए हैं, विधायिका पे उन्हें विश्वास नहीं है और पत्रकारिता पे भी समय समय पर उनके सवाल उठते आए हैं। तो मुझे लगता है कि उन वो अपना संविधान बनाना चाहते हैं, वो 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 डेमोक्रेटिक सिस्टम पे विश्वास नहीं करते हैं, वो डिक्टेटरशिप के सिस्टम पे विश्वास करते हैं और वो हिंदुस्तान में चाहते हैं कि डिक्टेटरशिप से काम चले, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आदरणीय मोदी जी और योगी जी की सरकार में संभव नहीं है। हमारा देश लोकतांत्रिक देश है, लोकतांत्रिक परंपराओं से चलेगा। हम अगर विपक्ष ये चाहता है कि उनके हिसाब से काम हो, कानून उनके हिसाब से चलेगा, तो ये बिल्कुल भी संभव नहीं होगा।
सर, एक साफ तौर से आरएसएस चीफ मोहन भागवत ने भी इससे पहले एक बात कही थी कि जगह जगह survey कर कर नीचे शिवालय हो ये भी ज़रूरी नहीं है, तो इस पर भी कहीं ना कहीं तो क्या लगता है कि जो क्विक survey हुआ, जिस तरीके से मुस्लिम पक्ष का आरोप था कि हमारी सुनवाई नहीं हुई और इसके बाद ये चीज़ हुई, तो क्या कोई जल्दबाहट है? आपको लगता है कि कोई जल्दबाजी ऐसी है कि बैक टू बैक survey करना है, बैक टू बैक ऐसे उसको निकालना है?
नहीं, बिल्कुल जल्दबाजी नहीं है। हम भी हम भी ये कहते हैं, आदरणीय सरसंचालक जी ने जो बात कही है, हम भी उस पर कहते हैं कि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि हर मस्जिद के नीचे हम शिवालय ही मिलेगा। लेकिन अगर समाज का एक पक्ष अगर कहीं न्यायपालिका में जाके गुहार करता है कि इसका survey करा लिया जाए, अगर उन्हें लगता है कि नीचे हो शिवालय हो सकता है और उन्होंने survey की कोई मांग करी है और न्यायपालिका ने उसमें आदेश किया है, तो survey कराने में आपत्ति क्या है? हम कोई भी पक्ष वहाँ तोड़ तोड़ ताड़ करने नहीं जा रहा है, वो तो केवल survey कराने जा रहा है। survey में जो भी तथ्य सामने आएंगे उसे पालिका न्यायपालिका के सामने रखा जाएगा और उसके बाद न्यायपालिका का जो भी आदेश होगा वो दोनों पक्षों के लिए मान्य होगा। तो केवल survey कराने के लिए अगर वो दंगा कराएंगे या survey केवल survey के नाम पे अगर वो माहौल खराब कराएंगे तो ये बिल्कुल भी उचित नहीं होगा।
बैक टू बैक यूपी में देखा गया है कई, चाहे बनारस से लेकर मथुरा हो और अब संभल हो, तो कई बैक टू बैक survey हुए। क्या इसमें रोल लगता है आपको कि ये survey इनिशियली या किसी स्टेज तक ले जाने के लिए लगातार कराए जा रहे हैं, या आपको लगता है कि जो पिटिशंस हो रही हैं उसके पीछे भी कुछ है रीज़न?
नहीं, कोई नहीं, बिल्कुल। देखिए, मैं इसमें मानता हूं कि जो पिटिशंस हुई हैं उन पिटिशंस पे जो जो निर्णय आए हैं उस निर्णय का पालन कार्यपालिका कर रही है, सरकार उनको उन निर्णयों का पालन करा रही है। इसके अलावा मुझे लगता है कि इसमें और कुछ भी नहीं है। आ, हम केवल कानून के हिसाब से काम करना चाहते हैं और माननीय न्यायालय जो भी निर्णय लेता है, हमारी सरकार उन निर्णयों को मानते हुए उस पर काम करने का काम करती है।
धन्यवाद सर बात करने के लिए। तो नितिन अग्रवाल जी, साफ तौर से मानना है कि ज़रूरी नहीं है जिस तरीके से कि हर survey होने पर मस्जिद के नीचे शिवालय हो, इस बात का वो समर्थन करते हैं, लेकिन अगर पिटीशन होती है और survey किया जाता है तो ज़रूर उस फंक्शन का सपोर्ट करना चाहिए कि क्या उसमें निकलता है। और samajwadi party के लोग अगर इसके पीछे हैं क्योंकि वो ये नहीं मानते हैं कॉन्स्टिट्यूशंस को और डिक्टेटरशिप करके कहीं ना कहीं वो हर चीज़ को आगे बढ़ाना चाहते हैं, और यही वजह है कि संभल हिंसा में samajwadi party का नाम आगे आया है। लखनऊ से कैमरा पर्सन रोहित कांत मिश्रा के साथ आशीष श्रीवास्तव, आज तक।